Hello everyone, welcome back to Let's Learn With Me आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले है Class First की EBS Worksheet इससे पहले हमने Hindi और English की Worksheet डिस्कस की थी उन वीडियोस को अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहाँ से जा करके आप देख सकते है So Parents आपको ये वीडियो पूरा देखना है जिससे के आपको Help मिले और आपको पता चल सके कि किस तरीके से आपको बच्चों के Half-Wearly Exam की प्रिप्रेशन करानी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो So Here is our first question Take the correct option यहाँ पर हमें कुछ questions दिये गए है And नीचे उनके options दिये गए है तो हमें questions को पढ़ना है और correct option को tick करना है First one is Diwali is the festival of Options are Light, Color, Balloon यहाँ पर correct answer हो जाएगा Light Diwali is the festival of Light Next is We should keep our nails Short, Clean Both A and B तो यहाँ पर correct option होगा Both A and B हमें अपने nails Short or clean रखने चाहिए Next is Which one of the following is complete food? Vegetables Serles Milk तो यहाँ पर correct option होगा Milk We use our legs for Writing Running Holding Correct option is Running Next question is Write T for true And F for false Statement यहाँ पर हमें कुछ statements दिये गए हैं इन्हें हमें read करना है अगर यह true है तो हम यहाँ पर लिखेंगे T For false से तो लिखेंगे F First one is We have six sense organs तो यह statement wrong है हमारे पास होते है five sense organs यहाँ पर हम लिखेंगे F We get milk and egg from plants यह भी statement wrong है हमें milk और egg एनिमल से मिलते हैं प्लांट से नहीं मिलते तो यहाँ पर भी हम लिखेंगे F We have dinner in the night यह correct है तो यहाँ पर हम लिखेंगे T We should bite our nails यह statement wrong है हमें अपने nails bite नहीं करने चाहिए तो यहाँ पर हम लिखेंगे F Our parents teach us good manners यह statement true है यहाँ पर हम लिखेंगे T Eid is the festival of Muslims यह statement भी correct है तो यहाँ पर हम लिखेंगे T Next question is fill in the blanks यहाँ पर हमें कुछ incomplete sentences दिये गए है इन्हें complete करने के लिए options में हमें यहाँ पर कुछ words दिये गए है तो हमें क्या करना है इन sentences को read करना है और correct option fill करके इन्हें complete करना है So first one is holy is called the festival of यहाँ पर options देखेंगे both color obey three tongue तो correct option हो जाएगा color यहाँ पर fill कर देंगे C-O-L-O-U-R Color Holy is called the festival of color We should our parents यहाँ पर correct option हो जाएगा Obey O-B-E-Y We should obey our parents We should take a everyday यहाँ पर हो जाएगा B-A-T-H We should take a bath everyday We take meals in a day यहाँ पर हो जाएगा three T-H-R-E-E We take three meals in a day Helps us to taste food यहाँ पर correct option होगा tongue T-O-N-G-U-E Tongue helps us to taste food Next is match the following यहाँ पर हमें कुछ words दिये गाए है इन्हें हमें match करना है इसके सामने जो words दिये गाए है इनके साथ में इन्हें एग इसे match कर देंगे इसके साथ में फिर अफ फिश फिश क्या है यह एक वाटर अनिमल है वाटर में रहती है तो इसे हम वाटर के साथ मैच करेंगे डिनर डिनर हम कब करते है नाइट में करते है तो इसे match करेंगे नाइट के साथ डॉग डॉग क्या है एक पैट अनिमल है तो इसे match कर देंगे पैट के साथ में write any two examples यहाँ पर हमें हर एक के two two examples लिखने है जैसे की first है plant foods यानि की कौन-कौन से food है जो हमें plant से मिलते है तो यहाँ पर हम लिख सकते है fruits, vegetables, animal foods animals से हमें कौन-कौन से food मिलते है तो यहाँ पर हम लिख सकते है milk, egg, pet animals यहाँ पर हमें two examples देने है पैट अनिमल के जैसे की डॉग, कैट इस तरीके से तो ये थी आज की क्लास वन की EBS वर्कशीट होफुल के वीडियो आपके लिए हलपफुल रही होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हलपफुल लगी तो प्लीज इसे लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल लेट्स लर्न विद मी को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाई बाई